Hello and welcome to learning chemistry with S K Verma. Dear friends, मैं हूं doctor S K Verma, assistant professor in chemistry, government Dungar college, Bikaner, Rajasthan. Dear friends, अभी 23 जुलाई को ही HPSC ने पीजीटी पोस्ट के लिए काफ़ी अच्छी संख्या में लगभग लगभग सभी सब्जेक्ट में वैकेंसी निकाली है, जो कि आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। इस वैकेंसी का जो नोटिफिकेशन है बेसिकली उसके बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो इस वीडियो में हम जो भी बात करेंगे वो सभी सब्जेक्ट के पर लागू होती है, लेकिन पीजीटी chemistry के लिए हम लोग स्पेशल सीरीज चालू कर रहे हैं और कि पीजीटी chemistry के लिए कैसे तैयारी करें, इसमें सबसे पहले दो वीडियोस रिलीज किए जाएंगे। एक तो ये वीडियो पार्ट वन कि पीजीटी chemistry के लिए यदि आप आवेदन कर रहे हैं तो आपको क्या-क्या चीज़ें ध्यान रखनी है, क्या-क्या नहीं ध्यान रखनी है। और इस पार्ट वन में हम और भी बहुत सारी इंपॉर्टेंट बातों के बारे में, इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उनके बारे में बात करेंगे। जैसे आपके जो रिक्रूटमेंट प्रोसीजर है, इसके, इसमें इसकी इंपॉर्टेंट बातें क्या है उनके बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। हम लोग बात करने वाले हैं पीजीटी का जो आपका कंप्लीट एग्जाम प्रोसेस होने वाला है उसके बारे में बात करने वाले हैं, सिलेक्शन प्रोसीजर क्या होगा उसके बारे में बात करेंगे, और रिक्रूटमेंट में क्या नया है, नया कुछ हुआ है क्या, उन सब के बारे में हम लोग बात करेंगे। क्या सावधानी आपको रखनी है तैयारी करते समय, है ना, वो सारी उन सब, उन सारी चीज़ों के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं इस वीडियो में, ठीक है। और जो पार्ट टू आएगा, पार्ट टू आएगा उसमें हम लोग पीजीटी chemistry की जो आप लोग तैयारी कर रहे हैं उसके लिए जो सिलेबस है, है ना, HPSC का इस पोस्ट के लिए, उस सिलेबस का हम लोग टॉपिक वाइज डिस्कशन करेंगे कि वो जो पर्टिकुलर टॉपिक है उसकी आपको तैयारी कैसे करनी है, कहाँ से पढ़ना है, कितना पढ़ना है, कितना नहीं पढ़ना है, क्या स्ट्रेटेजी होगी, ठीक है। तो ओवरऑल प्रिपरेशन की क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए ये हम पार्ट टू में बात करने वाले हैं। हमारी एग्जाम के लिए बेस्ट कंटेंट क्या हो सकता है उसकी भी हम लोग बात करने वाले हैं, और एग्जाम के लिए आपको लास्ट तक यानी कि इंटरव्यू तक क्या आपकी बेस्ट प्लानिंग होनी चाहिए, इन सब के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं पार्ट टू में। तो आप चाहे किसी भी सब्जेक्ट से तैयारी कर रहे हो, पार्ट वन सबके लिए है, ठीक है, स्पेशली पीजीटी chemistry के लिए। और पार्ट टू में तो हम पीजीटी chemistry की विशेष तौर पर इन सारी बातों के बारे में बात करने वाले हैं जो कि काफ़ी खास होने वाला है। इसके अलावा भी पीजीटी chemistry के लिए जो बहुत सारे क्वेश्चंस हैं उनको भी हम लोग आने वाले उसमें वीडियोस में डिस्कस करने वाले हैं। और हो सकता है लर्निंग chemistry application पर आपको इसके जो, जो टेस्ट सीरीज है वो भी लॉन्च कर दी जाए पीजीटी chemistry की, ठीक है, है ना। तो आ, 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 क्या बोलते हैं, इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होने वाला है आपकी एग्ज़ाम की तैयारी में। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कुछ लिंक हैं, एप्लीकेशन का लिंक है, इसके साथ ही telegram Channel का भी लिंक है, आप उनको भी ज्वाइन कीजिए, तो काफ़ी ज़्यादा आपको फ्यूचर में हेल्प इससे मिलने वाली है। ओके, चलते हैं आगे और शुरू करते हैं पीजीटी chemistry और आ, आ, क्या बोलते हैं आपका जो रिक्रूटमेंट था HPSC का, है ना, उसके इंपॉर्टेंट बातों का डिस्कशन करते हैं। सबसे पहले मैं साइड में आ जाता हूं ताकि कोई भी इंफॉर्मेशन है वो आपसे छूटे नहीं, ठीक है। मुझे लगता है ये पोजीशन सही है, ओके। और अब हम लोग शुरू कर देते हैं फटाफट से। यस, एचपीएससी ने एचपीएससी ने ये जो रिक्रूटमेंट निकाला है वो आपके 23 जुलाई को इसको पब्लिश किया है। इसमें आपका हरियाणा कैडर और मेवात कैडर दोनों के लिए इसमें जो वैकेंसी है वो अवेलेबल है। यस, मेवात कैडर और हरियाणा कैडर दोनों के लिए वैकेंसी है। अब इसमें कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं रिक्रूटमेंट की, वो हम समझ लेते हैं। सबसे पहला तो इसमें आपकी जो date of opening opening date है फॉर्म की, यानी कि कल से फॉर्म भरे जा रहे हैं, ये आप याद रखिएगा। और लास्ट डेट है आपकी 14 अगस्त 2024, ठीक है। तो आप ये याद रखिएगा, एचपीएससी की वेबसाइट से आपको ये फॉर्म फिल करने हैं। उसके बाद में हम लोग दोस्तों एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है रिक्रूटमेंट रिक्रूटमेंट का, वो है आपका कि आपकी जो एलिजिबिलिटी कंडीशंस क्या है, ठीक है। और एलिजिबिलिटी कंडीशन से पहले हम लोग ये डिस्कस कर लेते हैं कि आपके जो पीजीटी केमिस्ट्री पोस्ट है उसमें बेसिकली आपको कितनी पोस्ट मिलती है। इसमें आपको 255 पोस्ट मिलती है साथियों, जो पूरी की पूरी केवल और केवल हरियाणा कैडर की है, ठीक है। मेवात कैडर की इसमें एक भी पोस्ट नहीं है, सारी की सारी आपको 255, काफ़ी अच्छा नंबर है ये, ठीक है, आपकी तैयारी करने के लिए। और आ, आ, क्या बोलते हैं, आपके सिलेक्शन के इस नंबर में काफ़ी अच्छे चांसेस होते हैं 255, क्योंकि पीजीटी केमिस्ट्री की मेवात कैडर की वैकेंसी 2023 में भी आई थी, तो कंपटीशन तो है, लेकिन रेगुलर वैकेंसी आने की वजह से जो कंपटीशन है वो क्लियर होता रहता है और आ, आ, क्या बोलते हैं, कैंडिडेट्स इकट्ठे नहीं होते, जिससे वैकेंसी को, एग्जाम को फाइट करना हमारे लिए आसान होता है। अब अगली जो इंपॉर्टेंट बात है रिक्रूटमेंट की वो है रिजर्वेशन से रिलेटेड। वो आपके आ, क्या बोलते हैं, 33% जो रिजर्वेशन है वो हर कैटेगरी में उपलब्ध है। किन के लिए? महिलाओं के लिए, ठीक है। तो आप लोग ये ध्यान रखिएगा, वुमेन्स का जो जो स्पेशली महिला कैंडिडेट्स हैं उनके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हर कैटेगरी में, चाहे वो कोई भी कैटेगरी हो, उसमें उनको 33% जो रिजर्वेशन है वो मिलता है। आपको पीजीटी, वैसे तो देखिए हरियाणा कैडर और मेवात कैडर की आपको प्रेफरेंस देनी है, लेकिन पीजीटी केमिस्ट्री की बात करें तो वो केवल हरियाणा कैडर में है, उसमें आपका मेवात कैडर में है ही नहीं। अब इंपॉर्टेंट बात आ जाती है एजुकेशन एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की, यानी कि आप इस इस भर्ती के योग्य हैं या नहीं हैं। उसके लिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस की, और वो क्या है। सबसे पहली कंडीशन है कि या तो क्लास टेंथ में आपके पास हिंदी या संस्कृत है वो सब्जेक्ट होना चाहिए। यदि ये नहीं है, क्लास टेंथ में हिंदी या संस्कृत सब्जेक्ट नहीं है, तो क्लास ट्वेल्थ में बी क्लास ट्वेल्थ में आपके पास हिंदी सब्जेक्ट जरूर होना चाहिए, ठीक है, है ना, तभी आप इस वैकेंसी के एलिजिबल के लिए एलिजिबल हैं। ये पहली कंडीशन है।
दूसरी कंडीशन है आपकी कि आपका एच टेट है वो क्लियर होना चाहिए, ठीक है। एच टेट या एस टेट है वो आपको क्लियर होना चाहिए, आपके पास उसका जो है वो सर्टिफिकेट होना चाहिए क्वालिफाइड का, ठीक है। ये दूसरी कंडीशन थी। कंसिस्टेंट गुड एकेडमिक रिकॉर्ड, ये आपकी तीसरी कंडीशन है। इसके बारे में हम लोग डिटेल में भी बात करने वाले हैं कि गुड एकेडमिक रिकॉर्ड क्या है, ठीक है। ओके, अब जो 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 क्वालिफिकेशन है बेसिकली वो हम समझ लेते हैं, है ना। एसेंशियल क्वालिफिकेशन सब्जेक्ट वाइज यहाँ दी हुई है, उसमें पीजीटी केमिस्ट्री पे फोकस कर लेते हैं हम लोग। और इसमें आप देखिए एमएससी आपके पास केमिस्ट्री होनी चाहिए या बायोकेमिस्ट्री होनी चाहिए, इसके अलावा कोई भी केमिस्ट्री नहीं चलेगी। आप यदि अप्लाइड केमिस्ट्री लाएंगे, फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री लाएंगे, फॉरेंसिक केमिस्ट्री लाएंगे तो वो वो नहीं चलेगी। नो मतलब नो। याद रखिए आपके पास जो आपकी जो डिग्री है एमएससी की या मार्कशीट है फाइनल ईयर की, उसमें एमएससी इन केमिस्ट्री या बायोकेमिस्ट्री लिखा होना चाहिए, तभी आप इसके लिए एलिजिबल हैं। और कम से कम आपको 50% मार्क्स उसमें होना ही चाहिए उस एमएससी में, पीजी में, और आपके पास बीएड की डिग्री हाथ में होनी चाहिए रेडी, यानी कि ये चीज़ें आपके पास होनी चाहिए, ठीक है। एमएससी इन केमिस्ट्री और बायोकेमिस्ट्री 50% आपको उसमें होना चाहिए और बीएड आपके पास रेडी होना चाहिए, तो तो आप उसके लिए एलिजिबल हैं। बाकी सब्जेक्ट की भी यहाँ दी हुई है, तो आप उनको आ, आ, क्या बोलते हैं आराम से समझ सकते हैं और अपने लिए जो क्वालिफिकेशन है उसको डिसाइड कर सकते हैं, ठीक है। अब हमने देखो क्वालिफिकेशन में पहली कंडीशन और दूसरी कंडीशन की बात कर ली। तीसरी जो कंडीशन थी वो थी आपकी consistent consistent good academic record, ठीक है। तो कंसिस्टेंट गुड एकेडमिक रिकॉर्ड की डेफिनेशन है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप समझ लीजिए। इसमें ये कह रहे हैं कि जो आपका 50% मार्क्स का है ना वो एवरेज होना चाहिए, किसमें, कोई भी तीन एग्जाम में से। किन में से तीन एग्जाम, टेंथ, ट्वेल्थ, ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन, यानी कि इनमें से आप कोई भी तीन एग्जाम ले लो, कोई भी तीन एग्जाम में आपका जो एवरेज है वो 50% होना चाहिए। यानी कि इनमें से कोई भी तीन एग्जाम आप पिक कर लो और उनमें से आपके जो परसेंटेज है उसका एवरेज 50% होना चाहिए। बात आपको समझ में आई? यह है कंसिस्टेंट गुड एकेडमिक रिकॉर्ड की कंडीशन नंबर वन है, ठीक है। इसके अलावा इसके अलावा एक बात तो हमने समझ ही ली क्या, कि आपका जो आ, क्या बोलते हैं पीजी में आपको 50% होना चाहिए। बात आपको समझ में आ गई? पीजी में तो आपको 50% होना चाहिए, पीजी में 50% से नीचे तो चलेगा ही नहीं, ठीक है। इसके अलावा आपका 50% से नीचे भी हो सकता है, लेकिन टेंथ, ट्वेल्थ, ग्रेजुएशन और पीजी इन चारों में से कोई भी तीन में आपका जो एवरेज है, परसेंटेज का एवरेज है, वो कम से कम 50% होना चाहिए। ये कंसिस्टेंट गुड एकेडमिक रिकॉर्ड की डेफिनेशन है, ठीक है। इसके अलावा अब हम लोग आगे चलते हैं, एच टेट और एस टेट आपके पास होनी चाहिए। इसके अलावा इन्होंने जो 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 आ, आ, क्या बोलते हैं शेड्यूल्ड कैटेगरी है, शेड्यूल्ड कास्ट एससी कैटेगरी है और डिफरेंटली एबल कैंडिडेट्स हैं और भी कोई कैटेगरी है उनमें आ, आपको क्या दिया है इन्होंने फाइव परसेंट का रिलैक्सेशन भी आपको दिया है, ठीक है, है ना। ये जो पीजी की, लेकिन ये जो रिलैक्सेशन है ये केवल आपको आ, आ, क्या बोलते हैं जो आपकी पोस्ट ग्रेजुएशन के मार्क्स हैं उनमें आपको ये मिलता है, ठीक है। अब चलते हैं भाई आगे। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट बात यह है कि आप एमएससी प्रीवियस में हो, फाइनल ईयर में हो या बीएड आपकी चल रही है तो आप इसके लिए आवेदन नहीं कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि इन्होंने साफ-साफ लिख दिया कि आपके पास जो भी एलिजिबिलिटी है वो आपके पास क्लोजिंग डेट है 14 अगस्त 2024, इससे पहले वो आपके पास उसकी डिग्री या मार्कशीट आपके पास हाथ में आ जानी चाहिए, उसका रिजल्ट डिक्लेयर हो जाना चाहिए। यानी कि यदि आप बीएड कर रहे हैं तो 14 अगस्त आपका 2024 से पहले बीएड का जो सेकंड ईयर है उसका रिजल्ट आ जाना चाहिए। एमएससी में है तो इस डेट से पहले उसका रिजल्ट आ जाना चाहिए, ठीक है। यदि इस डेट से पहले आपके पास रिजल्ट आ गया, यानी कि आपका एमएससी का फाइनल ईयर का रिजल्ट आ गया, बीएड का रिजल्ट आ गया, तो ही आप इसके लिए, और आपका जो एच टेट आपने अ, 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 पास कर रखा है या ठीक है, उन इन सबके सर्टिफिकेट आपके पास में या मार्कशीट आपके पास में रेडी होनी चाहिए 14 अगस्त को। यदि नहीं है तो आप इसके लिए एलिजिबल नहीं हो पाएंगे। एकदम क्लियर कट लिखा है इन्होंने, ठीक है, इसमें कहीं कोई किंतु परंतु नहीं है, ठीक है। अब ये, ये साफ बार-बार वही चीज़ कह रहे हैं, ये कह रहे हैं कि आपके पास कोई भी सर्टिफिकेट है, डॉक्यूमेंट है, वो इस डेट्स के पहले का होना चाहिए, क्लोजिंग डेट के पहले का होना चाहिए। क्लोजिंग डेट के बाद का यदि कोई भी सर्टिफिकेट होगा वो नहीं चलेगा। तो आप देख लीजिए कोई भी सर्टिफिकेट आपका, चाहे वो कैटेगरी सर्टिफिकेट हो, कुछ भी हो, वो आपका इस डेट के पहले का होना चाहिए। ये आपको विशेष ध्यान रखना है, ठीक है। आगे चलते हैं। अब भाई सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट इस वीडियो में है, देखिए कोई भी एग्ज़ाम को हम क्लियर करते हैं उसके लिए आपके पास क्या होना चाहिए, वो जो एग्ज़ाम है उसका सिलेक्शन प्रोसीजर है और एग्ज़ाम प्रोसीजर है, ये एकदम आपके माइंड में क्लियर होना चाहिए कि उसका एग्ज़ाम प्रोसेस क्या है, किन-किन बातों का आपको ध्यान रखना है, सिलेक्शन प्रोसीजर आखिर उसका क्या है, ठीक है। तो अब हम लोग बेसिकली जो HPSC, अ, PGT पोस्ट के लिए, PGT chemistry के लिए भी यह कॉमन है, मैं थोड़ा ज़्यादा ही कॉर्नर में आ गया, कोई बात नहीं, ठीक है। तो PGT chemistry के लिए भी यह कॉमन है और बाकी सब्जेक्ट के लिए भी कॉमन है। जो सिलेक्शन प्रोसीजर है उसकी हम लोग बात करने वाले हैं साथियों, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं सिलेक्शन प्रोसीजर में इसमें तीन स्टेजेस हैं। कितने स्टेज हैं आपके? टोटल तीन स्टेज हैं, जिसमें से जो स्टेज वन है, ठीक है, स्टेज वन वो आपका स्क्रीनिंग टेस्ट है। ये लो, स्टेज वन क्या है आपका? स्क्रीनिंग टेस्ट है, ठीक है। इसको थोड़ा सा उठा करके हम उधर रख देते हैं, इसके बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। स्क्रीनिंग टेस्ट पास करने के बाद में आप जाओगे स्टेज टू में, और स्टेज टू आपका एसकेटी है, यानी कि आपका सब्जेक्ट नॉलेज टेस्ट है। ये लो, सब्जेक्ट नॉलेज टेस्ट एसकेटी, ठीक है।
स्टेज जो थ्री है वो आपका इंटरव्यू है। बात आपको समझ में आई या नहीं आई तो आ जाएगी। ये तीन स्टेजेज हैं आपके सिलेक्शन के, ठीक है। अब इनके बारे में जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो समझ लीजिए। स्क्रीनिंग टेस्ट का आपकी फाइनल मेरिट में कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है। इसमें जो आप स्कोर करेंगे फाइनल मेरिट में इसका कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है, सुन लीजिए, फाइनल मेरिट में इसके मार्क्स नहीं जुड़ेंगे, ठीक है। तो फाइनल मेरिट में किसके मार्क्स जुड़ेंगे, फाइनल मेरिट में किसका वेटेज है, जो आपका एसकेटी है, सब्जेक्ट नॉलेज टेस्ट है, इसका वेटेज फाइनल मेरिट में आपका 87.5% का इसका वेटेज रहेगा। यानी कि एग्जाम में जितना भी आप फाइनल मेरिट बनेगी फाइनल सिलेक्शन के लिए, उसमें 87.5% का वेटेज आपका किसका है, सब्जेक्ट नॉलेज टेस्ट का है। यानी कि ये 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 आपके सिलेक्शन की जो मेन चाबी है वो है आपकी सब्जेक्ट नॉलेज टेस्ट। इंटरव्यू का वेटेज जो बाकी बचा हुआ है 12.5 का वेटेज है वो आपका इंटरव्यू का वेटेज है। तो आपको क्लियर हो गया कि किस स्टेज में आपको कितना वेटेज मिलने वाला है और किस स्टेज की क्या इंपॉर्टेंस है। तो स्क्रीनिंग स्क्रीनिंग टेस्ट का केवल यूज इतना ही है कि आप कहाँ जा पाएँ, स्टेज टू में जा पाएँ, ठीक है। स्टेज टू आपकी मेरिट का मेन जो पोर्शन है उसको डिसाइड करेगा। आपका स्टेज टू में अच्छा स्कोर है तो आपके सिलेक्शन होने के काफ़ी ज़्यादा चांसेज हैं, क्योंकि मेन जो स्कोरिंग हो रही है वो आपकी स्टेज टू में हो रही है, ठीक है। तो इस बात को आप समझ लीजिए अच्छी तरह से। अब हम इसमें इनमें से इनमें से कब और कितने कितने कैंडिडेट्स को उठाए जाएंगे इनमें से, उसकी हम लोग बात कर लेते हैं। एक बार इसको डिलीट कर देते हैं, थोड़ी जगह खा रहा है ये, हम समझ में आ गए, तीन स्टेज हैं हमारे, ठीक है, ओके। अब आप देख लीजिए, ये जो आपकी स्क्रीनिंग टेस्ट है, जो टोटल पोस्ट है केमिस्ट्री की वो आपकी है 255, ठीक है। ये 255 टोटल पोस्ट है। 255 का फोर टाइम्स फोर टाइम्स किस में सिलेक्शन होगा, स्क्रीनिंग टेस्ट में। यानी कि स्क्रीनिंग टेस्ट में आपके 255 इंटू आपका फोर आप करेंगे तो ये आपका हो गया 1020, इतने स्टूडेंट्स का सिलेक्शन होगा स्क्रीनिंग टेस्ट में। इसके बाद में जो सब्जेक्ट नॉलेज टेस्ट है, है ना, इसमें इसमें हम लिख देते हैं, ये आपका हो गया four times four times of the total post, जितनी टोटल पोस्ट है उसके फोर टाइम लोगों का सिलेक्शन होगा स्क्रीनिंग टेस्ट में। उसके बाद में ये जो सब्जेक्ट नॉलेज टेस्ट है इसमें टू टाइम्स टू टाइम्स लोगों का जो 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 सिलेक्शन है वो सब्जेक्ट नॉलेज टेस्ट आप देंगे ना, ठीक है, है ना, उसमें आ, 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 क्या बोलते हैं, स्क्रीनिंग के बाद में आप एसकेटी देंगे, एसकेटी में दो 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 गुना लोगों का सिलेक्शन किया जाएगा, ठीक है। तो लगभग लगभग एसकेटी में कितने लोग पास होंगे, एसकेटी में आपके लगभग 510 लोग पास होंगे, ठीक है, एसकेटी में, और 510 लोग आगे जाएंगे इंटरव्यू के लिए। बात आपको समझ में आई, यानी कि स्क्रीनिंग टेस्ट में सिलेक्शन होगा 1020 लोगों का, वो वो देंगे क्या आपका एसकेटी, और एसकेटी में से एग्जाम होने के बाद 510 लोगों का सिलेक्शन होगा, वो आपका देंगे इंटरव्यू, और इंटरव्यू के बाद में दो लोगों की आपकी मेरिट लिस्ट जारी होगी। ये आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया, ठीक है। तो इंटरव्यू के इन, तो इस तरह से, और जो 255 की जो मेरिट बनेगी उसमें आपके एसकेटी और इंटरव्यू का ही केवल नंबर होगा, स्क्रीनिंग टेस्ट का वेटेज उसमें नहीं है। स्क्रीनिंग टेस्ट का रोल केवल इतना है कि वो आपको एसकेटी तक लेकर जाए, ठीक है। फिर आप अपना दम दिखाएंगे एसकेटी में, और एसकेटी के बाद में आप दम दिखाएंगे इंटरव्यू में, कंबाइंड मेरिट बनेगी और आपका सिलेक्शन होगा। तो ये सिलेक्शन प्रोसीजर था बेसिकली, ठीक है। उम्मीद करता हूं कि आपको सिलेक्शन जो प्रोसीजर है वो समझ में आया होगा। अब हम अब हम क्या करने वाले हैं, इसके जो जो सिलेक्शन के तीनों स्टेजेस हैं, आपका स्टेज वन कौन सा हो गया, स्क्रीनिंग टेस्ट, एसकेटी और इंटरव्यू, इनकी अलग-अलग बात करने वाले हैं, ठीक है। इनमें और भी क्या-क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, इनमें जो एग्जाम लगेगी उससे रिलेटेड कौन-कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट है उसकी हम लोग बात करने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले सबसे पहले चलते हैं जो आपको स्क्रीनिंग टेस्ट देना है उसके बारे में बात करेंगे। तो ये आपका हो गया सबसे नंबर वन स्क्रीनिंग टेस्ट, ठीक है। स्क्रीनिंग टेस्ट में आप देख लीजिए टोटल जो क्वेश्चंस हैं वो कितने होने वाले हैं, आपको एमसीक्यू मिलने वाले हैं और वो भी कितने, सौ। आपको क्लियर हो गया, एमसीक्यू मिलेंगे आपको सौ एग्जाम में। एग्जाम पैटर्न की हम लोग बात कर रहे हैं, पैटर्न ऑफ एग्जाम, ठीक है। सिलेक्शन प्रोसीजर हमने बात कर लिया है, एग्जाम पैटर्न की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो एग्जाम में स्क्रीनिंग में आपको समझ में आ गया, हंड्रेड एमसीक्यू आपको मिलने वाले हैं, जिसका सिलेबस इन्होंने आगे बताया हुआ है, जो हम याद रखिएगा पार्ट टू इस वीडियो का, यानी कि जो पीजीटी केमिस्ट्री के लिए हमने जो सीरीज लाई है उसका पार्ट टू, जिसमें हम लोग सिलेबस की इंपॉर्टेंट बातों के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं, topic wise, unit wise, important content, इन सब की बात करने वाले हैं। तो पार्ट टू बिल्कुल नहीं भूलिएगा, ठीक है। और आ, आ, क्या बोलते हैं, यदि लर्निंग केमिस्ट्री चैनल आपके लिए नया है तो आप आ, आ, क्या बोलते हैं, इसे सब्सक्राइब कर लीजिए आज ही, काफ़ी ज़्यादा आपकी हेल्प करने वाला है HPSC PGT chemistry के लिए। ओके, तो ये सिलेबस का हम पार्ट टू में डिस्कशन करेंगे। अब ये जो स्क्रीनिंग टेस्ट है, सौ एमसीक्यू आएंगे, टाइम आपको कितना मिलेगा, दो घंटे में आपको सौ स्क्रीनिंग, सौ जो एमसीक्यू हैं वो सोल्व करने हैं। उसके बाद में इसके मार्क्स कितने होंगे, सौ मार्क्स होंगे, ठीक है, है ना। यानी कि हर जो क्वेश्चन है वो आपका एक नंबर का होगा। इतनी बातें हो गई। अब इंपॉर्टेंट बातें देख लो स्क्रीनिंग टेस्ट की। स्क्रीनिंग टेस्ट में आपको जो 100 एमसीक्यू मिलने वाले हैं, 100 एमसीक्यू मिलने वाले हैं, उसमें आपको हर क्वेश्चन में फाइव ऑप्शन मिलेंगे, A B C D E, ठीक है। उसमें से ए बी सी डी तो उनके जो जो क्वेश्चन है उनके आंसर होंगे, ठीक है। इन ऑप्शंस में तो ये आपको आंसर्स मिलेंगे, आंसर के लिए ऑप्शन होगा। और आपको जो फिफ्थ ऑप्शन है, फिफ्थ ऑप्शन है कौन सा, ई, वो आपको कब कब टिक करना है, कब उसको डार्क करेंगे आप, जब आप उस क्वेश्चन को अटेम्प्ट नहीं कर रहे हो, यानी कि ए बी सी डी ई में से आपको डार्क तो करके ही आना है एक ना एक, तो या तो आपका उत्तर ए बी सी डी के अंदर इनमें से कोई एक होगा। यदि आप ये नहीं करते हैं इसका मतलब है कि आप उस क्वेश्चन को अटेम्प्ट नहीं कर रहे हैं और उस कंडीशन में आपको ई को एनसर्किल करना होगा, ऑप्शन ई, जो किस बात के लिए होगा कि आप उस ऑप्शन को, उस क्वेश्चन को अटेम्प्ट नहीं करना चाहते हैं। याद रखिए यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या लिखा हुआ है, यहाँ पर इन्होंने एकदम साफ लिख दिया है कि यदि आप पांचों में से कोई भी सर्किल, यानी कि एक जो क्वेश्चन है उसके लिए पांच ऑप्शन मिलेंगे आपको ए बी सी डी ई, यदि इनमें से एक भी आप काला नहीं करते हैं तो आपके मार्क्स कट जाएंगे, पॉइंट टू फाइव मार्क्स आपके डिडक्ट हो जाएंगे, इतने मार्क्स आपके कट जाएंगे। सुन लीजिए, है ना, यानी कि आपकी निगेटिव मार्किंग हो जाएगी। ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट बात है, याद रखिएगा। क्या कि आपको यदि या तो आप उत्तर दे रहे हैं A B C A B C D में से, यदि ये नहीं दे रहे हैं तो इसका मतलब है आप उस क्वेश्चन को अटेम्प्ट नहीं कर रहे, उस कंडीशन में आपको ई को काला करना ही है, ई को डार्क करना है, ठीक है। यदि आप फिफ्थ ऑप्शन को डार्क नहीं करेंगे तो आपकी निगेटिव मार्किंग हो जाएगी और उस क्वेश्चन को गलत माना जाएगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है, ठीक है। यानी कि आप यदि अटेम्प्ट नहीं कर रहे हैं और ई ऑप्शन को डार्क नहीं कर रहे हैं तो भी आपकी निगेटिव मार्किंग होगी, ठीक है, और वो कितनी होगी, पॉइंट टू फाइव मार्क्स, ठीक है, है ना। अब इसमें एक ट्विस्ट और है, यदि आपने टेन परसेंट से ज़्यादा क्वेश्चंस ऐसे छोड़ दिए जिनका आपने एक भी सर्किल काला नहीं किया, ठीक है, यानी कि आपके मार्क्स तो कटेंगे ही कटेंगे ये वाले, लेकिन इसमें से भी यदि आपने टेन परसेंट से ज़्यादा, यानी कि जो कुल सौ क्वेश्चन आएंगे उनमें से दस क्वेश्चन से ज़्यादा आपने यदि ऐसे एमसीक्यू ऐसे क्वेश्चन छोड़ दिए जिनका आपने पांचों में से एक भी जो ऑप्शन है वो काला नहीं किया, डार्क नहीं किया, तो आप डिस्क्वालीफाई हो जाओगे। डिस्क्वालीफाई, यानी कि आप देख लो ये जो फिफ्थ ऑप्शन है ये आपके लिए कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फिफ्थ ऑप्शन का जो अपडेट है वो कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप यदि आप आप यदि क्वेश्चन को अटेम्प्ट नहीं कर रहे हैं तो इसे काला करना ही है, नहीं करेंगे तो निगेटिव मार्किंग। यदि दस परसेंट से ज़्यादा आपने यदि फिफ्थ क्वेश्चन को, यदि दस परसेंट से ज़्यादा आपने क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं किए हैं और आपने फिफ्थ ऑप्शन भी काला नहीं किया है तो उस कंडीशन में आप डिस्क्वालीफाई घोषित कर दिए जाओगे। तो फिफ्थ ऑप्शन है वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है और ये काफ़ी ज़्यादा ध्यान रखने वाली बात है कि आपको आप अटेम्प्ट नहीं कर रहे हैं तो वो काला करना है। अब बात कर लेते हैं इसमें निगेटिव मार्किंग की। तो निगेटिव मार्किंग आपको वन फोर्थ मार्क है वो आपको हर गलत आंसर के लिए काटा जाएगा, ये आपकी निगेटिव मार्किंग है। यानी कि आप समझ लीजिए आपका यदि आंसर रॉन्ग है, आपने ए बी सी डी में से टिक किया और आंसर आपका रॉन्ग निकला तो आपका ज़ीरो पॉइंट टू फाइव मार्क्स है वो डिडक्ट हो जाएगा। और यदि आपने किसी क्वेश्चन में ए बी सी डी में से ए बी सी डी ई में से कोई भी ऑप्शन काला नहीं किया तो भी आपका 0.25 मार्क्स डिडक्ट होगा। तो भाई नेगेटिव मार्किंग आपकी ज़बरदस्त होने वाली है, ज़बरदस्त पॉलिसी है HPSC की, ठीक है, कि या तो आप हमें बताइए कि आपका उत्तर कौन सा है, यदि आप उत्तर नहीं दे रहे हैं तो आप हमें ये बताइए कि आप इसको अटेम्प्ट नहीं करना चाहते हैं, लेकिन आप बिना बिना ऑप्शन को काला किए नहीं छोड़ सकते, ठीक है। यदि आपने दस परसेंट से ज़्यादा छोड़ दिया तो मार्क्स तो आपको कटेंगे ही कटेंगे, आप डिस्क्वालीफाई भी हो जाओगे। यस, अब आगे चलते हैं मीडियम ऑफ एग्जामिनेशन, ठीक है। तो अब पिछली बार से ही ये अपडेट है कि आपका जो chemistry और ये जो साइंस के सब्जेक्ट हैं, biology, chemistry, home science, mathematics और फिजिक्स, ये जो साइंस के सब्जेक्ट हैं दोस्तों, इनका पेपर आपको केवल और केवल इंग्लिश में ही मिलने वाला है, बाईलिंगुअल पेपर नहीं मिलेगा। सुन लो, बहुत सारे स्टूडेंट्स को बाईलिंगुअल पेपर की ज़रूरत रहती है कि उन्हें बाईलिंगुअल पेपर चाहिए होता है, है ना, क्योंकि उनका जो बीएससी वगैरह है, यूजी, वो हिंदी मीडियम से होता है कई बार, है ना, ऐसा हो सकता है। लेकिन अब HPSC ने एकदम क्लियर कर दिया कि आपको, आपको जो, जो पीजीटी का पेपर है वो साइंस के सब्जेक्ट में केवल और केवल इंग्लिश मीडियम में मिलेगा। आपको कौन सा, कौन सा पेपर की बात आ, आ, चल रही है आपके इसकी स्क्रीनिंग टेस्ट की, ठीक है, है ना। तो आप याद रखिएगा। और बाकी सारी बातें हम लोग आ, आ, क्या बोलते हैं डिस्कस कर ही चुके हैं। स्क्रीनिंग टेस्ट का कोई वेटेज नहीं है, ये सब बातें हम डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। और उसमें से ही आपके क्या बोलते हैं शॉर्ट लिस्टिंग कैंडिडेट होंगे कौन से, मार्क्स तो हैं वो आपके आ, क्या बोलते हैं फाइनल मेरिट में आ, नहीं जोड़े जाएंगे, बस उसमें से स्क्रीनिंग टेस्ट में चार गुना लोगों को सेलेक्ट किया जाएगा एसकेटी के लिए। अब हम किसकी बात कर लेते हैं, सब्जेक्ट नॉलेज टेस्ट की बात कर लेते हैं। तो स्क्रीनिंग टेस्ट में आपको क्लियर हो गया, सौ एमसीक्यू दो घंटे में, नेगेटिव मार्किंग और फिफ्थ ऑप्शन का चक्कर आपको समझ में आ गया, ठीक है। अब और उसका कोई वेटेज नहीं होगा, ठीक है। अब एसकेटी की बात कर लेते हैं, second stage subject knowledge test में, इसमें आपका एग्जाम तीन घंटे का होने वाला है। कितने घंटे का होने वाला है? तीन घंटे का एग्जाम होने वाला है, डेढ़ सौ नंबर का ये होने वाला है। सिलेबस इसमें वही रहेगा, इसका अलग से कोई सिलेबस नहीं है, जो आपका स्क्रीनिंग टेस्ट का सिलेबस रहेगा वही इसका सिलेबस रहेगा, ठीक है। मीडियम ऑफ एग्जामिनेशन भी वही रहेगा, इंग्लिश, ये हमने बात कर ली है chemistry में और सारे साइंस के सब्जेक्ट में। अब इसमें और इम्पोर्टेंट बात क्या है, और इम्पोर्टेंट बात यह है कि ये जो आपका एसकेटी होगा वो दोस्तों रिटन एग्जाम होगा, वो आपका रिटन एग्जाम होगा, वो एमसीक्यू बेस्ड नहीं होगा। तो इसमें आपको आंसर लिखने पड़ेंगे, जैसे आप HPSC जो सिविल सर्विसेज मेंस का एग्जाम होता है उसमें आप लिखते हो, या हमारे जो यूजी पीजी के रिटन एग्जाम होते हैं उस तरह से रिटन एग्जाम आपका ये होगा, ठीक है। तीन घंटे का रिटन एग्जाम होगा, डेढ़ सौ नंबर का, सिलेबस आपका वही रहेगा, ये एमसीक्यू बेस्ड नहीं होगा, सुन लीजिए, ठीक है, है ना। तो और उसके बाद में इसमें, इसमें दो गुना लोगों को सेलेक्ट किया जाएगा, वो हम बात कर ही चुके हैं। और इसमें कम से कम थर्टी परसेंट, थर्टी फाइव परसेंट आपका स्कोर आना चाहिए तो ही दो गुना में आपको लिया जाएगा, वरना नहीं लिया जाएगा। इसके अलावा इसका वेटेज 87.5 है, ये हम बात कर चुके हैं। थर्ड स्टेज आपके इंटरव्यू की है, इंटरव्यू का वेटेज 12.5 रहेगा, ये भी हम बात कर चुके हैं। एसकेटी में दो गुना लोगों को सेलेक्ट करके इंटरव्यू में लाया जाएगा, ये भी हम बात कर चुके हैं। ये सारी बातें हमारी हो चुकी हैं। अब आ जाते हैं आपको सैलरी क्या मिलने वाली है। ये काफ़ी लोगों के मन में सवाल रहता है कि भाई हमें सैलरी क्या मिलेगी, ठीक है। तो सैलरी से रिगार्डिंग इतना है कि ये आपकी बेसिक जो है उसकी रेंज है, ठीक है। और वो आपके उसके बाद आपको अलाउंसेज मिलेंगे, यानी कि फोर सेवन सिक्स डबल जीरो आपका स्टार्टिंग बेसिक होने वाला है और उसके बाद में आपको जितने भी अलाउंसेज हैं हरियाणा गवर्नमेंट के वो सारे मिलने वाले हैं। एक अंदाजे के अनुसार आपकी जो फर्स्ट मंथ की सैलरी है वो फिफ्टी थाउजेंड आराम से हो, सॉरी सेवेंटी फाइव थाउजेंड के आसपास आराम से रह सकती है। बहुत ही आराम से सेवेंटी फाइव थाउजेंड के आसपास पर मंथ आपकी सैलरी, फर्स्ट मंथ की सैलरी ये हो सकती है, ठीक है, अलाउंसेज उसमें जोड़ने के बाद में, ठीक है। उसके बाद में जो बातें हैं वो इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। एज लिमिट आप देख लीजिए, 42 आपकी एज लिमिट है और ये इस क्लोजिंग डेट तक है 14 अगस्त 2024 तक, ठीक है। और इसमें भी आप देख लीजिए बहुत सारी कैटेगरीज में आपके आ, क्या बोलते हैं 5 साल का जो है वो आपको रिलैक्सेशन मिलता है। तो यदि आप रिलैक्सेशन चाहते हैं तो अपनी कैटेगरीज यहाँ पर बहुत सारी कैटेगरीज दी हुई है, एक्स सर्विसमैन की है, अनमेरिड अनमेरिड वुमेन को भी दिया गया है, मतलब काफ़ी सारी कैटेगरीज हैं। आप अपनी कैटेगरी है, यदि आपको ज़रूरत है तो इसमें ज़रूर चेक कीजिएगा कि आपकी आ, क्या बोलते हैं एक्स सर्विसमैन के लिए भी इसमें काफ़ी अलग से प्रोविज़न है, है ना। तो और जो आपकी बैकवर्ड कास्ट है कैटेगरी ए और कैटेगरी बी, उससे रिलेटेड भी काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स यहाँ पर लिखे हुए हैं। सबकी हम डिस्कशन नहीं कर सकते क्योंकि वो आ, आ, क्या बोलते हैं अननेसेसरी ये लेंदी हो जाएगा वीडियो, ठीक है। आपको यदि कोई डाउट हो तो आप कमेंट में ज़रूर लिख सकते हैं, इसलिए हम इन चीज़ों की बात नहीं करने वाले हैं कि एक्स सर्विसमैन से रिलेटेड क्या कोटा होगा नहीं होगा, ये सब है, ठीक है। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में यदि आप आवेदन कर रहे हैं तो उसका एक इंपॉर्टेंट बात आप ध्यान रख लें कि जो आपका ईडब्ल्यूएस कैटेगरी का जो सर्टिफिकेट है वो फिनेंशियल ईयर 2024-25 के लिए वैलिड होना चाहिए। सुन लीजिए, तो अपने ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट को पहले ही चेक कर लीजिएगा कि वो 2024 और 25 के लिए वैलिड है कि नहीं है, ठीक है। एप्लीकेशन फ़ी तो आ, आ, क्या बोलते हैं, एप्लीकेशन फ़ी आपकी यहाँ पर दिखाई गई है जिसमें अलग-अलग कैटेगरीज में अलग-अलग है। यहाँ आप देख करके अपनी कैटेगरी के हिसाब से एप्लीकेशन फ़ी है उसको उसका पता लगा सकते हैं। और तो इसमें रिक्रूटमेंट प्रोसेस में ज़्यादा कुछ इंपॉर्टेंट बात बची नहीं है। क्लोजिंग है और डॉक्यूमेंट्स कौन-कौन से आपको सबमिट करने हैं, ये सारी ये सारी बातें हैं इसमें, ठीक है। इसके अलावा मैं देख रहा हूँ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट हमें मिले तो उसकी हम लोग बात कर सकते हैं। ये सब बातें हो गई। चलते हैं एक बार आगे तक, देखें क्या ये कहते हैं, ठीक है।
जनरल इंस्ट्रक्शन हो गया। तो अब मेरे ख्याल से कुछ खास नहीं बचा है, हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। ये सिलेबस आ गया और अगले वीडियो को आप देखना बिल्कुल ना भूलें फ्रेंड्स। अगले वीडियो में हम लोग केमिस्ट्री का जो सिलेबस है उसके बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। ये रहा, तो अगला वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। केमिस्ट्री के जो सिलेबस है पीजीटी केमिस्ट्री का, उसको डिटेल में हम लोग टॉपिक वाइज डिस्कशन करने वाले हैं कि ये जो यूनिट्स हैं आपकी अलग-अलग, ये आपको कहाँ से पढ़नी है, कैसे पढ़नी है। तो आ, उम्मीद करता हूँ कि एचपीएससी के नोटिफिकेशन के बारे में इंपॉर्टेंट बातों को हम लोग डिस्कशन कर पाए हैं। फिर भी कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। चैनल को आप ज्वाइन कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको कुछ इंपॉर्टेंट Playlist के लिंक मिलेंगे, कुछ इंपॉर्टेंट लिंक मिलेंगे, टेलीग्राम के लिंक होगा, PDF का लिंक होगा, आप उन्हें ज़रूर देखिएगा, हो सकता है वो आपके काफ़ी ज़्यादा काम के हों। ठीक है, तो आ, आ, उम्मीद करते हैं मिलते हैं अगले वीडियो में पीजीटी केमिस्ट्री की कंप्लीट प्लानिंग के साथ में, सिलेबस डिस्कशन के साथ में। Thank you, thank you very much.